साहिलों पे बहने वाले कभी सुना तो होगा कहीं। ओ ओ कागजों की कश्तियों का कहीं किनारा होता नहीं। ओ हो माझी रे माझी रे, कोई किनारा जो किनारे से मिले वो अपना किनारा है। ओ माझी रे, अपना किनारा नदिया की धारा है। मुसाफिर हूँ यारो, ना घर है ना ठिकाना, मुझे चलते जाना है, बस चलते जाना। नमस्कार, मैं आज आ, किस एक्टर और Kishor da के बारे में बात कर रहा हूँ आप समझ ही गए होंगे, Jitendra ji के बारे में बात करूँगा मैं आज। दोस्तों, मुझे आज इतना एक इंपॉर्टेंट मुद्दा मिला है जो मैं पब्लिकली शेयर नहीं करना चाहूँगा, but it is all related to his personal mental stress और फ्रस्ट्रेशन को वो एक पीरियड मुझे इस रिसर्च से मिला है। मैं भी आगे चल के मैं इसको जाहिर करूँगा, लेकिन फ़िलहाल तो नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं सोचूँगा इसके बारे में कि मुझे इसके बारे में डिक्लेयर करना चाहिए या नहीं। कलाकार और क्रिएटिव सेटिस्फेक्शन के बारे में मुझे बहुत कुछ पता चला है। मैं कुछ अरसे के बाद चाहे तो इसको अलग से कर दूँगा। So please continue watching and sharing और बाकी सारी चीज़ें करिए जिससे ये विचार पहली बार इंट्रोड्यूस हो रहा है। दोस्त, दोस्तों, इस तरह से मैंने सारे वीडियोस चेक किए, कहीं पे भी इस तरह से एक्सपोज नहीं हुआ है ये टॉपिक। और ये हमारे सीखने के लिए या संगीत के शौकीनों के लिए या जहाँ पे प्रो, प्रोग्राम्स होते हैं अनाउंसर्स के लिए बहुत अच्छे मुद्दे हैं। They can share out this things. So जुड़े रहिए प्लीज़। दोस्तों, हमने जो दोनों गाने सुने तो उसके अंदर हमने देखा कि Kishor da ने एक टिपिकल टोन बनाया है। तो मुझे तभी समझ में नहीं आ रहा था कि ये अलग टोन, टोन क्यों बनाया है उन्होंने। पर देन पता चला कि जो एक्टर जिस पिच में बात करते हैं, जिस सुर में बात करते हैं, वो he is trying to, because he had a range of getting into low and high as well, दोनों अच्छे से कवर अप कर सकते थे। बेस में भी बहुत अच्छे अच्छे गाने दिए उन्होंने। कोई होता जिसको अपना सलील दा का, या तो उसको भी हम कवर करेंगे आगे।
क्या हुआ है कि Jitendra ji का एक वो फ़र्ज़ मूवी 67 में आई थी और उसमें वो उनका मस्त बहारों का वो जो था तो उसके बाद जीतू जी का ये इंप्रेशन हो गया था कि वो एक नाम पड़, पड़ हो गया था उनका जंपिंग जैक। तो उनके लिए हर गाने में हर डायरेक्टर जब भी कोई गाना कोई सिचुएशन सोचते हैं तो उसके बारे में वो तुरंत आ जाता था कि भाई इस तरह का कोई फास्ट और इस तरह का या उछल कूद या मतलब जीतू जी मतलब एनर्जी जीतू जी मतलब उछल कूद और ये सारी एक उनकी जो एक इमेज बनी थी। तो वो हर वक्त Kishor da के मन में वो बात रही है और ज़्यादातर गाने रफ़ी साहब ने गाए हैं इस तरह के मस्त बहारों का मैं आशिक या इस तरह के जो भी गाने हैं। पर जो इनके Kishor da के हिस्से में जो गाने आए हैं उन्होंने उसमें सोच सोच के क्या इनपुट क्रिएटिव इनपुट डाला है वो मैं आपको डेफिनेटली अभी बताता हूँ। दोस्तों ये गाना है एक बहुत ही फेवरेट गाना है मेरा। ओ अब के सावन में भी डरे रिमझिम तन से पानी गिरे मन में लगे आग सी ओ। ये गाना है फिर हम बंजारों की बात मत पूछो जी जो प्यार किया तो प्यार किया जो नफरत की तो नफरत की। ये गाना था। और देखो यहाँ पे ये टोन बहुत साफ सुनाई देता है जो मैं आपको कह रहा हूँ। <clears throat> Qawwali नुमा गाना है। हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम आपका मुस्कुराना गजब ढा गया हाल क्या है दिलों का न। ये गाना सुनिएगा आप इसके अंदर वो टोन जो उन्होंने डिस्टिंक्ट एक प्रिसाइज टोन चेंज किया है वो वहाँ पे हमें पता चल जाता है कि ये जीतू जी के लिए उन्होंने टोन फ्रीज कर दिया है। और है दिल की बातें दिल ही जाने ये जो गाना है ये सुनिएगा बहुत अच्छा बैरागी जैसा एक स्वर है इसके। <clears throat> सो एक गाना बहुत अच्छा है जिसके अंदर उन्होंने जीतू जी के लिए अलग टोन किया है पर वो Kishor da क्या करते थे Kishor da कि उनका एक अपना आइडेंटिटी इंस्टिंक्ट जैसे मैंने कहा कि फाउंडेशन में वो अगर उनको मौका मिलता था तो उनकी जगह में जैसे मैंने कहा सैक्सोफोन या फ्लूट या शहनाई नुमा या क्या करना है डायनामिक उस तरह से वो चेंज कर सकते थे। तो अभी जाने क्या सोच कर नहीं गुजरा एक पल रात भर नहीं गुजरा जाने क्या सोच कर नहीं गुजरा। ये गाना सुनिएगा, इसके अंतरे वंतरे बहुत अच्छे अपनी तन्हाइयों का और वो सारे अंतरे। दोस्तों, मैं बहुत सारे गाने बताना चाहता हूँ, I don't want to take it too long. ये गाने के अंदर आपको वो एक स्पेसिफिक टोन मिल जाएगा जो जीतू जी ने, जीतू जी के लिए इस्तेमाल किया गया है। और अरे नहीं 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 नहीं, कोई तुम सा हसी, इसका है मतलब देखे हैं तुमने लाखों हसी, अरे नहीं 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 नहीं। एक्चुअली Kishor da और आशा जी के क्वेश्चन आंसर टाइप के ड्यूएट्स हैं वो जीतू जी के आ, आ, इनके ज़्यादा है। और आ, एक गाना था सामने आ देखे जमाना सारा सामने आ, मैंने पुकारा तुझे मैंने ललचारा तुझे, जरा संभल तू संभल के चल तू वो ले वो, आहा जवानी याद आ गई, ऐसे गाना था। मतलब वो एबा का सॉन्ग है वो ले वो, आ, उसके जैसा गाना है वो। आ, उसके बाद जो एटीज़ का जो माहौल बना, वहाँ से आ, आ, इनकी 82 83 में कोई एक फिल्म बहुत हिट हो गई थी जीतू जी की। और उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि साउथ के प्रोड्यूसर्स हैं वो बैग लेके आते थे और बैग में बहुत सारे पैसे होते थे। तो ये बताना ज़रूरी है, बाद में मैं गाना आपको बता देता हूँ तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि मैं वो टॉपिक बाद में डेफिनेटली करूँगा। बट वो होता था कि फिर वो बप्पी दा का के गाने होते थे हिम्मत वाला, और नैनों में सपना सपनों में सजना सजनी पे दिल आ गया क्यों सजनी पे दिल आ गया, ये सब गाने थे। आ, तो <clears throat> वो आ, उस अरसे के बाद हिम्मत वाला, ताकत वाला, स्वर्ग से सुंदर, इस प्रकार की फिल्में आने लगी थी। मतलब कि जो एकदम क्विक, वो लोग क्या करते थे, टेबल पे फिल्म बेचना बोलते थे उसको। तो जैसे वो बैग लेके घूमते थे तो थोड़ा सा ये होने लगा था कि वो प्रायोरिटी में संगीतकार या जितने भी टेक्नीशियंस हैं, डायरेक्टर्स हैं, वो एक्टर्स हैं, सारे मिलके फटाफट, क्योंकि कैश पेमेंट लेके चलते थे वो साउथ के जो प्रोड्यूसर्स हैं। वो एक अरसा था एक जहाँ पे वो क्वांटिटी फिल्में बनने लगी थी। और इन सारी फिल्मों में अब क्या होगा कि मैं आपको कहूँगा कि कल परसों एक गाना बनाना है तो लेखक क्या लिखेगा, आ, या फिर वो एक गाना था झोपड़ी में चारपाई या उस टाइप का। मैं किसी राइटर को या इसमें क्रिएटिव आदमी को दोषी नहीं मानता हूँ, लेकिन पैसा भी एक बहुत अहम, वो ही एक, एक फिसलन वाला रास्ता है वो बहुत। और उसके ऊपर मैं यहाँ टिप्पणी, क्योंकि मेरा काम है म्यूजिकली इस चीज़ करना, सोशल चेंजेस या उसके बारे में मैं ज़्यादा इसके बारे में नहीं बताऊँगा।
पर उस वजह से बहुत सारे गाने आप एटीज से Jitendra ji के गाने देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि वो एकदम उसकी क्वालिटी में फ़र्क आ गया था कि भाई जैसे मैंने कहा जाने क्या सोच कर या ओ माझी रे, इस तरह के गाने, मुसाफिर हूँ यारो। और उसके बाद सडनली, पर वो नीड थी, मतलब एक गाना था वो तो बहुत अच्छा था, हिट हुआ था, प्यार का तोहफा तेरा बना है जीवन मेरा, दिल के सहारे मैंने पा लिए, जीने को और क्या चाहिए, ये गाना था। तो इस, इस समय के जो गाने थे उस गाने में फिर वो, but by the time Kishor da का यहाँ पे जो कंसर्न है उसमें उनका वो टोन उनको पता चल गया था कि उनका वो, और हमें इनसे क्या सीखना है। अब मैं कमिंग टू द पॉइंट, जो हमें क्या, what we can learn out of it, अगर अब मैं कारोके सिंगर हूँ या मैं कोई सिंगर हूँ प्रोफेशनल, तो गाना सिर्फ गाने के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखा जाता है। और एक गाना बहुत अच्छा है, मैं आपको <laughs> बता रहा हूँ उस समय का। तो अगर उस कैरेक्टर को जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिंगर्स हैं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मर्स हैं, they will put their own mark कि भाई मैं जीतू जी के लिए ये मेरा एक्स एक पिन लगा दिया, डॉट कर दिया मैंने, या मैंने उनको ये शेप अप कर लिया। तो वो चीज़ें हमें जीतू जी से सारे गाने सुनिएगा आप, जीतू जी के जितने भी Kishor da ने गाए, गाने गाए हैं उनको आप सुनिएगा इतना, और बाद में क्योंकि आगे चल के और एपिसोड्स में करूंगा तो आपको पता चलेगा कि अच्छा संजीव कुमार जी के लिए उन्होंने ये इस्तेमाल किया था, धर्म जी के लिए ये टोन इस्तेमाल किया था। सो जहाँ तक एज लॉन्ग एज मैं इनको वन टोन में कहूँगा तो जैसे मैंने कहा हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम, ये जो गाने में टोन है that was the key line tone. बाद में थोड़ा थोड़ा जैसे अभी ओ माझी रे, तो उनमें उन्होंने उतना चेंज कर दिया। वो संगीतकार के हिसाब से भी टोनेशन चेंज करते थे क्योंकि उनको पता था कि गाना मास्टर होके कैसे साउंड करेगा फिल्म के स्क्रीन पे। वो सारा ज्ञान होना एक सिंगर के लिए बहुत ज़रूरी है। ग्यारह मिनट हो चुके हैं तो मैं एक आ, <laughs> आ, चलो ठीक है, एक गाना था और उसके बाद के गाने हैं वो Kishor da के इतने सारे गाने हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको उनका क्रिएटिव सेटिस्फेक्शन से थोड़ा इश्यू हुआ होगा क्योंकि एकदम होलसेल में गाने बन रहे थे। तो उई अम्मा उई अम्मा उई अम्मा उई अम्मा मुश्किलें क्या हो गई, तेरे बदन से तूफान उठा तो साड़ी हवा हो गई, ऐसे ही था वो। जैसे भीगी भीगी रातों में गाना था पंचम दा का, या नमक हलाल में था आज रपट जाए, तो ये सारे एक एक ही उसके कैटेगरी में आते हैं कि भीगी भीगी रातों में मीठी मीठी बातों में ऐसी बरसातों में। उयमा उयमा वाज प्रोबेबली बप्पी दा का गाना था।
सो एनीवे anyway, दोस्तों I hope कि आपको और इंटरेस्टिंग ये कुछ भी नहीं है इससे और इंटरेस्टिंग आने वाला है। So please keep on sharing और ये मैं आपको वादा करता हूँ कि आपको ये ऐसे आठ या दस एपिसोड के अंदर आपको ये पता चल जाएगा कि संगीत में क्या हो, क्योंकि आप, ये नहीं कि कोई कर नहीं सकता है, अभी तक आया नहीं है। सो प्लीज़ do share और सपोर्ट कीजिए इस मिशन को। धन्यवाद। जय हिंद।